Hello friends, this is Nilopher Neha Khan और SHIKSHAALAYA में आपका स्वागत है। तो आज हम बात कर रहे थे cdp के चैप्टर चौदह के पार्ट टू के बारे में। पार्ट वन में मैंने विकलांगता क्या होती है, किस प्रकार से विकलांग बच्चों की पहचान की जा सकती है, या फिर और जो मानसिक बीमारियां जो होती हैं, ये सारा कुछ डिस्कस किया हुआ है। अगर आपने पहले उसे नहीं देखा है तो प्लीज़ पहले उसे देख लीजिए ताकि आपके कॉन्सेप्ट हो, क्लियर होते हुए चलें। तो अब हम बात करने वाले थे अधिगम अक्षमता यानी learning disabilities क्या होती हैं, किस प्रकार से होती हैं और कितने प्रकार की learning disabilities होती हैं। तो इसमें हम बात करेंगे सबसे पहले कि लर्निंग अधिक अक्षमता होती ही क्या है, मतलब लर्निंग डिसेबिलिटी है ही क्या। जो क्या कहते हैं CTET हो या यूपी टेट हो या एच टेट हो, ये जो इतना इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती हैं किसी भी एग्ज़ाम के लिए, हर बार दो या तीन क्वेश्चंस इसमें से आते ही हैं, चाहे वो dyslexia हो या dysgraphia हो या dyscalculia हो, सारे ही आते हैं हर बार। तो आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि लर्निंग अधिक अधिक्षमता या फिर ये लर्निंग अक्षमता क्या है। देखिए, लर्निंग अक्षमता क्या है, ये अधिगम अक्षमता है क्या, ये जानते हैं। जब किसी बालक का मस्तिष्क सुचारू रूप से कार्य करने में सक्षम हो, इसलिए कुछ बालकों को पढ़ने या चीज़ों को समझने में परेशानी होती है तो इसे अधिगम अक्षमता कहते हैं। अब देखिए, learning disabilities क्या होती हैं, ये कुछ बालक जो होते हैं उनका मस्तिष्क जो होता है सुचारू रूप से काम नहीं करता, या फिर किसी चीज़ को, कोई भी चीज़ को समझने में उन्हें डिफ़िकल्टीज़ होती हैं कि या उन्हें डिफ़िकल्टीज़ होती हैं चीज़ों को समझने में या फिर किसी चीज़ को पढ़ने में या किसी चीज़ को लिखने में, तो इसी को ही हम learning disabilities कहते हैं, जो कि आजकल काफ़ी बच्चों में पाई जाती है। तो एज अ टीचर आपको ये फाइंड आउट करना होगा कि आपकी क्लास में आपकी क्लास में जो बच्चे हैं वो इस प्रकार के learning disabilities से सफ़र ना कर रहे हों। तो चलिए देख लेते हैं एक एक करके कि कितने प्रकार की learning disabilities होती हैं और कौन कौन सी। तो सबसे पहले अधिगम अक्षमता के प्रकार, टाइप्स ऑफ learning disabilities. सबसे पहले जो हम पढ़ेंगे वो होगी पाठन निर्योग्यता, मतलब रीडिंग डिसऑर्डर। जो रीडिंग डिसऑर्डर होता है मतलब जो बच्चों को पढ़ने में दिक्कतें होती हैं वो किस प्रकार की मतलब क्या क्या नाम से जाना जाता है। पहला है हमारा है dyslexia. dyslexia जब हम जब हम जब किसी बालक को पढ़ने में दिक्कत जो होती है उसे हम dyslexia कहते हैं। दूसरा हमारा होता है alecxia. alecxia हमारा वही होता है जब किसी भी बालक को पढ़ने में, देखिए dyslexia और alecxia में दो फर्क क्या है। dyslexia होता है जैसे थोड़ी किसी चीज़, कोई शब्द है, किन किसी किसी शब्द को पढ़ने में दिक्कत होती है या फिर पढ़ नहीं पाता, या फिर वो पढ़ सकता है, उम्मीद होती है वो पढ़ सकता है। लेकिन जो alecxia होता है इसमें बच्चा बिल्कुल ही पढ़ नहीं सकता। तो इन दोनों में डिफरेंसेस ये हैं। दूसरा हमारा प्रकार है लेखन निर्योग्यता, मतलब राइटिंग डिसऑर्डर। राइटिंग डिसऑर्डर में जो होता है हमारा वो होता है dysgraphia. तो दूसरा हमारा प्रकार जो था वो था dysgraphia. dysgraphia में जब बच्चे हैं ना लिखने में या तो उनके वो पेंसिल ठीक से नहीं पकड़ पाते या फिर या फिर उनका लिखने में प्रॉब्लम होती है, वो लिखने से संबंधित डिसऑर्डर होता है। और इसे दूसरे नाम से जो जाना जाता है वो जाना जाता है डिस्प्रैक्सिया, ठीक है। और तीसरा जो नाम होता है वो होता है agraphia. देखिए दो तीन चीज़ें मैं आपको बताऊंगी जिनमें भी डिस वाला एक ट्रिक है, ये समझ लीजिए। जब हमारे सामने आगे जो dysgraphia, ग्राफिया का मतलब होता है लिखने से ही संबंधित होता है, तो जब आपके सामने ग्राफिया यूज होगा ना तो हमेशा ये समझ लीजिए कि ग्राफिया का मतलब लिखने से संबंधित है। दूसरा dysgraphia है तो कोई बच्चा थोड़ा थोड़ा लिखने में असक्षम है, चीज़ें ज़्यादा सही से नहीं लिख पा रहा। लेकिन जब उसके आगे आ आ लग जाता ना, ये ए लग जाता है, तो उसमें जो डिस डिसऑर्डर होता है उसमें होता है कि बच्चा बिल्कुल ही नहीं लिख सकता, ठीक है। जैसे हमने अभी पढ़ा था dyslexia में, alecxia में बिल्कुल बच्चा पढ़ नहीं सकता है, ऐसे ही डिस agraphia में बिल्कुल नहीं लिख सकता। जिसमें भी आ आ जाएगा उसमें कभी वो लिखने में ही असक्षम होगा। तीसरा प्रकार है हमारा अंकगणित निर्योग्यता। अंकगणित निर्योग्यता मतलब जिसमें कि मतलब मैथ्स से रिलेटेड जो हमारी कैलकुलेशन संबंधी जो कैलकुलेशन संबंधी जो हमारी डिफ़िकल्टीज होती हैं उन्हें हम अंकगणित निर्योग्यता कहते हैं। और इसका नाम क्या होता है, डिस्कैलिया, डिस्कैलकुलिया है और न्यू neumolecxia है। neumolecxia और डिस्कैलकुलिया ये दो नाम होते हैं। वैसे most of the time dyscalculia ही आता है।
तीस चौथा जो हमारा प्रकार है वो है मौखिक निर्योग्यता। मौखिक निर्योग्यता मतलब जब बच्चा साउंड, जो साउंड प्रॉब्लम होती है, मतलब साफ तरीके से नहीं बोल पाता, ठीक है। तो पहला है aphasia है और दूसरा है डिस्फेजिया, ठीक है। तो पांचवा हमारा प्रकार है डिस्थीमिया। डिस्थीमिया एक तरीके की तनाव की या फिर कह लीजिए एक तरीके की ऐसी स्थिति होती है ना जब डिप्रेशन में इंसान पहुंच जाता है, और इसमें ना सोचने समझने की जो शक्ति होती है इंसान की, मतलब हर वक्त है ना वो तनाव में ही अपने आप को तनाव में ही रहता है, ठीक है। तो आजकल ये भी बीमारी बालकों में पाई जाती है। लास्ट जो हमारा प्रकार है छठा, ये है dysmorphia. dysmorphia देखिए इसमें है ना हिंदी लिखने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है तो कई बार स्पेलिंग्स मिस्टेक हो जाती हैं, तो dysmorphia की स्पेलिंग ये नहीं है लेकिन इंग्लिश की सही है, ठीक है। तो dysmorphia जो होता है इसमें क्या होता है ना कि ये एक मेंटल डिसऑर्डर होता है जिसमें कि आदमी है ना एक भ्रम की भ्रम में रहता है कि उसने ये कर लिया, या फिर मतलब एक है ना उसने अपने मन में ही एक कल्पना की हुई होती है और उसी के ही अंदर वो जी रहा होता है, ठीक है। तो इस प्रकार का डिसऑर्डर होता है ये dysmorphia. तो यहाँ पर अगर यहाँ पर ये हमारी वीडियो ख़त्म होती है। अगर आपको मेरी वीडियो में को थोड़ा भी आ, कोई भी चीज़ ऐसी है जो समझ ना आई हो या फिर कोई भी ऐसी चीज़ है जिसमें आपको डाउट रहा हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। और दूसरी चीज़, अगर आपको लगता है कि ये यूज़फुल वीडियो है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर अपडेट आप तक पहुंचती रहे। Thank you.